नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसे गाने की डरावनी और दुखद कहानी के बारे में जानेंगे, जिसे सुनकर के दुनिया भर में कई लोगों ने आत्महत्या कर ली थी। ये कहानी दिल तोड़ देने वाली रहस्यमयी और काली सच्चाइयों से भरी हुई है। ये कहानी है ग्लूमी संडे की, जिसे हंगेरियन सुसाइड सॉन्ग के नाम से भी जाना जाता है। हम में से कई लोग अपने मूड को बेहतर करने या अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए संगीत सुनना पसंद करते हैं। संगीत एक शक्तिशाली माध्यम हो सकता है जो हमारे मूड को नियंत्रित करता है। चाहे वह पार्टी हो, शादी हो या दिल टूटने का पल, हर मौके के लिए एक गाना होता है। लेकिन सोचिए, एक ऐसा गाना जो इतना दुखद और निराशाजनक हो कि इसे सुनने वाले लोग अपनी जान ले लें। अविश्वसनीय लगता है ना? गाने सुनना कई लोगों को काफ़ी पसंद है। लोग अक्सर अपनी भावनाओं को नियंत्रित करने या उन्हें जाहिर करने के लिए गानों का सहारा लेते हैं। वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अक्सर अपना मूड फ्रेश करने के लिए गाना सुनते हैं। दुनिया भर में अलग अलग भाषाओं में कई तरह के गाने बनाए जाते हैं। ये गाने अलग अलग अवसरों के लिए काफ़ी परफेक्ट होते हैं। शादी, पार्टी, टूटा दिल या प्यार, मोहब्बत, हर एक हालत के लिए कई तरह के गाने हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा गाना भी है जो लोगों की मौत का कारण बना है? अगर इसे सुनकर आप हैरान हो रहे हैं तो बता दें कि ये बात बिल्कुल सच है। कई साल पहले रिलीज़ हुए इस अंग्रेजी गाने को सुन करके कई लोग आत्महत्या कर चुके हैं। कहा जाता है कि इस गाने में इतनी पीड़ा थी कि लोग इसे सुन करके खुदकुशी कर लेते थे। तो चलिए थोड़ा और जानते हैं इस गाने और उसके पीछे के दिलचस्प इतिहास के बारे में। बात है साल 1933 की, जब हंगरी के गीतकार रेजसो सेरेस ने ग्लूमी संडे नाम का एक गाना लिखा। इस गाने के बोल इतने उदासीन थे कि जिसने भी इसे सुना वह डिप्रेशन के कारण जान देने लगा। कहा जाता है कि इस गाने को सेरेस ने अपनी प्रेमिका के छोड़कर जाने के बाद लिखा था। इस गाने के बोल और संगीत को सुन लोगों में दर्द और दुख भर जाता था। यही वजह थी कि इस गाने को हंगेरियन सुसाइड सॉन्ग भी कहा जाने लगा। गाने के बनने के बाद शुरुआत में कई प्रोड्यूसर्स ने इसे रिकॉर्ड करने से मना कर दिया था, क्योंकि उनका मानना था कि ये गाना इतना ज़्यादा अवसाद युक्त है कि शायद ही कोई इसे सुनना पसंद करे। हालांकि दो साल बाद 1935 में गाना रिकॉर्ड और रिलीज़ किया गया, लेकिन इस गाने के रिलीज़ होने के कुछ समय बाद ही देश में तेज़ी से आत्महत्या के मामले बढ़ने लगे। खास बात ये थी कि उस दौरान जिन लोगों ने भी मौत को गले लगाया, सभी के आसपास या तो इस गाने की मौजूदगी दर्ज की गई या उनके सुसाइड नोट में इस गाने का उल्लेख मिला था। रिपोर्ट्स की माने तो उस दौर में ग्लूमी संडे गाने की वजह से करीब सत्रह लोगों ने अपनी जान दे दी थी। बाद में यही संख्या बढ़ करके सौ के आसपास पहुंच गई थी।
मौत के बढ़ते मामलों को देखते हुए इस गाने को दोबारा कंपोज किया गया, लेकिन फिर भी खुदकुशी के मामलों में कोई कमी नहीं आई, जिसकी वजह से साल 1941 में इस गाने को बैन कर दिया गया। लगभग बासठ साल तक बैन रहने के बाद साल 2003 में इस गाने से बैन हटाया गया। हैरानी की बात यह रही कि इस गाने को सुनने के बाद गाने के जो कंपोज़र थे रेज़सो सेरेस की गर्लफ्रेंड ने भी आत्महत्या कर ली थी। इतना ही नहीं, गाना रिलीज़ होने के 35 साल बाद खुद सेरेस ने भी अपनी जान दे दी। ये संयोग था या सोची समझी कोई योजना कि उन्होंने रविवार को ही मौत को गले लगाया। अपनी जान देने के लिए सेरेस ने पहले अपार्टमेंट की खिड़की से कूद करके आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन इस दौरान उन्हें बचा लिया गया। हालाँकि अस्पताल में इलाज के दौरान उन्होंने एक तार से अपना गला घोंट कर अपनी जान दे दी। दरअसल इस गाने के बोल इतने उदासीन और निराशा भरे थे कि इसे सुनकर के हर कोई दर्द और पीड़ा से भर जाता था। गाने में मौत को बेहतर और ज़िंदगी को ख़राब बताया गया है। सिर्फ मरने के बारे में लिखे गए इस गाने को गाया भी बहुत ही दुख भरे अंदाज में था। हालाँकि काफ़ी विवादों में रहने के बाद भी इस गाने को अलग-अलग 28 भाषाओं में करीब 100 गायकों ने अपनी आवाज़ दी थी। 100 से ज़्यादा इन गानों में अंग्रेज़ी में बिली हॉलिडे द्वारा गाए गए गाने के इस वर्जन को ज़्यादा प्रसिद्धि मिली और इसी पर ही बैन भी लगाया गया था। इस गाने के खौफनाक इतिहास को देखते हुए 21 अक्टूबर 1999 में हंगरी, जर्मनी में ग्लूमी संडे नामक फिल्म रिलीज़ की गई। ये फिल्म इस गाने के डरावने इतिहास और इसके कंपोज़र रेज़सो सेरेस और उनकी अधूरी प्रेम कहानी पर आधारित थी। हालाँकि इस फिल्म को कभी भी आधिकारिक तौर पर सेरेस की बायोग्राफी घोषित नहीं किया गया। इस गाने के मूल बोल का शीर्षक था दुनिया का अंत और ये युद्ध के कारण उत्पन्न निराशा के बारे में था, जो लोगों के पापों के बारे में एक शांत प्रार्थना में समाप्त होता है। कवि लाज़लो जैवोर ने इस गाने के लिए अपने बोल लिखे थे और जिसका शीर्षक था दुखी रविवार, जिसमें नायक अपनी प्रेमिका की मृत्यु के बाद आत्महत्या करना चाहता है। इस गीत के बाद वाले बोल अधिक लोकप्रिय हो गए, जबकि पहले वाले बोल लगभग भुला दिए गए। ग्लूमी संडे को पहली बार हंगेरियन पॉप गायक पॉल कॉलमार द्वारा 1935 में रिकॉर्ड किया गया था। इसे अंग्रेजी में पहली बार हल कैम्प द्वारा 1936 में रिकॉर्ड किया गया था, जिसके बोल एम एम लुइस ने लिखे थे। ये गीत 1941 में जैज़ और स्विंग संगीत गायिका बिली हॉलिडे के संस्करण के रिलीज़ के बाद अंग्रेजी भाषा दुनिया में प्रसिद्ध हो गया। लुइस के बोल आत्महत्या का संदर्भ देते थे और रिकॉर्ड लेबल ने इसे हंगेरियन सुसाइड सॉन्ग के रूप में वर्णित किया था। इस गाने को लेकर के एक शहरी किंवदंती है जिसमें दावा किया गया है कि कई लोगों ने इस गाने को सुनते समय आत्महत्या कर ली, खास करके हंगरी के लोगों ने। इस गाने की रचना रेज़सो सेरेस ने पेरिस में की थी, जब वह गीतकार के रूप में स्थापित होने का प्रयास कर रहे थे।
मूल संगीत रचना एक पियानो की धुन थी जिसमें इसके बोल गाए जाते थे। सेरेस ने ये गाना ग्रेट डिप्रेशन के समय और उनके देश हंगरी में बढ़ते फांसीवादी प्रभाव के समय लिखा था। हालांकि सोर्सेज की बात करें तो इस बात पर भिन्न भिन्न राय है कि उनके गाने की प्रेरणा व्यक्तिगत निराशा से अधिक थी या दुनिया के भविष्य के बारे में चिंताओं से थी। सेरेस के बोल का आधार मानवता के अन्याय पर एक आरोप था, जिसमें आधुनिक दुनिया और बुराई करने वाले लोगों पर भगवान से दया की प्रार्थना की गई थी। कुछ सुझाव हैं कि एक्चुअल में जो बोल थे वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद लिखे गए थे और 1946 में कॉपीराइट किए गए थे। सेरेस को शुरू में एक प्रकाशक खोजने में कठिनाई हो रही थी क्योंकि उसके गाने को पसंद नहीं कर रहे थे सब। ये केवल इतना नहीं है कि गीत उदास है, उसके बारे में एक तरह की भयानक अनिवार्य निराशा भी थी इस गाने में, और इसीलिए ज़्यादातर जो रिकॉर्ड करने वाले होते थे वो इस गाने को बिल्कुल बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। इसमें बहुत ज़्यादा उदासीनता थी। गीत को 1933 के अंत में शीट संगीत के रूप में प्रकाशित किया गया था, जिसमें कवि लाज़लो जैवोर द्वारा लिखे गए बोल थे, जो हाल ही में अपनी मंगेतर के साथ ब्रेकअप से प्रेरित थे। अधिकांश सोर्सेज के अनुसार जावो ने गीत के पहले प्रकाशन के बाद इसके बोल को फिर से लिखा, हालांकि उन्हें कभी-कभी इसके मूल बोलों की लेखक के रूप में भी वर्णित किया जाता है। उनके बोलों में कोई राजनीतिक भावना नहीं थी, बल्कि ये एक प्रियजन की मृत्यु के लिए एक विलाप और बाद के जीवन में प्रेमिका से मिलने की प्रतिज्ञा थी। गीत का ये संस्करण बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो गया था और बाद में अधिकतर पूर्ण लेखन खोए हुए प्रेम के विचार के इर्द गिर्द आधारित हैं। तो फाइनली हम ये कहेंगे कि ग्लूमी संडे एक ऐसा गाना है जिसने अपने उदासीन बोल और संगीत के कारण कई लोगों को अपनी जान देने के लिए प्रेरित किया। ये गाना ना केवल अपने समय में बल्कि आज भी एक रहस्य और विवाद का विषय बना हुआ है। इसके इतिहास और प्रभाव को जानने के बाद ये स्पष्ट है कि संगीत की शक्ति कितनी गहरी और प्रभावशाली हो सकती है और कैसे एक गाना भी लोगों की ज़िंदगी और मौत पर प्रभाव डाल सकता है। तो ये वीडियो जो हमने आपके साथ शेयर की है वो हमने आप कोशिश की है अपनी तरफ से इस गाने के बारे में बताने के लिए जो शायद कई लोगों को नहीं पता होगा और जो अपने आप में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस रखता है कि कैसे एक गाना भी किसी की मौत का कारण हो सकता है। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें खूब सारा प्यार दीजिए। Thanks for watching.